हेलो गाइज, वेलकम बैक टू सौड़वर ऑप चनल मैं हूँ देवेनर गुपता, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम अपने वर्ट्रेश वेबसाइट पे HTML, CSS, Java, Script का टूल को किस तरह से एड़ कर सकते हैं, पिछले वीडियो में हम फर्स्ट मैथड देखा था, आज के वीडियो में हम सेकेंड मैथड देखेंगे, पिछले जो मैथड था वो इतना शिक्योर नहीं था, आज के वीडियो में जो मैं तो फिर हम स्टार्ट करते हैं, अभी सिंपली आपको चले जाना है ब्रॉजर पे, और यहां पे सर्च करना है अस्ट्रा चाहिल थीम, सब्सक्राइब आप जो थीम यूज कर रहे हो यह फिर अगर आप और यूज कर रहे हैं यह जैसे की जनेरल प्रस का है या फिर कोई लाने वाले होते हैं इक प्रवाइड करते हैं करते हैं जो कि आप एक जाय। आ hell इम थिम तरी कि शुनक क्या करिंगे सिंपली यहां पर देखिंगे तो फहला यह वेबसाइट नियुक्ति 1,4 मैं तरी तुर्फाइड में यहां चाहिआ हैं 3,5 मैं खरीफाभ परिया मैं जैसे कि मैं देवेंद्रा आश्टा कर दिया यहाँ पर सिंपली जनरेट करना है एडवांस ओप्सन में मत जाईए क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा क्या चीजे हैं यहाँ पर सिंपली जनरेट करेंगे देखिए यहाँ पर डाउनलोड लिंक आ चुका है यहाँ पर क्या करेंगे वापस से अपने डैसबोर्ड में चले जाएंगे उसके बाद यहाँ पर आने के बाद देखिए मेरा अल्री यह चाहिल्ट तो हम क्या करते इसको पहले हम इसको एक्टिवेट करते हैं आश्ट्रा को कि यहां पर मैं देव अस्ता जो पहले था उसको में डिलीट कर रहा हूं यहां से यहां पर एड़ नियू करेंगे यहां पर अप्लोड करेंगे अप्लोड के बाद यहां पर च्यूज फाइल करेंगे गेश्टॉप पर आज आएंगे जो कि हमने अभी आज बनाया है धेवेंद्र आश्ट mail इसको हमस्ता नियूंट कर लेंगे है यहां पर एक्टिवेट करेंगे इसको दिखें हम करेंगे हम इसको मारे तर टीम सब्सक्रान सब्सक्राइब और यह Astra, यह हमारा Child theme है और यह हमारा Astra जो original theme है, हम यह क्यों कर रहे हैं मैं बी आपको बता case whom we had not through which deed उसका reason निई है कि जब भी आप theme प्लोड करेंगे तो उस में बहुत जाधा chances विए में चैप्णीו टूल्स है यहां पर आप देखेंगे कि www.phone9, wordpress, wp-content जैसे कि हमारा जो FTP होता है जो हमारा जिसे कि हम हॉस्टिंगर यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर यह सारी चीज़े रहते हैं wp-content, w-admin, w-include यह सारी चीज़े रहते हैं तो आपको चले जाना है FTP में wp-include में, आपको मैं एक करके भी दिखाता हूँ जैसे कि मैं एक original भी आपको दिखा देता हूँ जैसे कि मैं आवी समय वेम सर्वर का यूज़ कर रहा हूँ इसके वाज़े से मेरा जो भी जितने भी फाइल्स बने हैं वो यहां पर डेस्टॉप पर बने हैं अगर मैं originally दिखा हूँ तो यहां पर देखे html, wp-admit, wp-include और यह प्लग-ins और यह सारे चीज़े ऐसे ही आ रहे हैं ठीक है तो मैं यहां पर आपको दिखा रहा था कि wp हमने जो contain है उसके अंदर जाना है style sheet बना है function.php बना है ठीक है तो अभी हमको करना क्या है मैं अपने वीडियो के description में आपको एक code दूँगा उस code को आपको यूज करना है ठीक है और किस तरह से यूज करना मैं और भी आपको बताता हूँ जैसे कि मेरा जो code है यहां पर paste करने के बाद आपको करना क्या है simply इसको open कर लेना है open with आप चाहे जैसे भी open कर सकते हैं मेरे पास visual studio है तो इसको देखने में और समझने में काफी पड़ता है यहां पर मैं इसको open कर लिया है आज को वीडियो में एक आप बहतरीन टूल दूँगा आपको जैसे कि मैं आपको एक दिखा देता हूं लोग देखे यह हमारा image to PDF converter टूल है जो कि आपको मैं फिरी में दे रहा लिंक वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं सिंपली यहां पर देखे मैं image सेलेक्ट कर रहा हूं image आ चुका है यहां पर यहां पर सिंपली करना है download to PDF देखे हमारा जो PDF है बनके ready है तो इस तरह से आपको PDF जनरेट करके दे दे रहा है तो यह टूल मैं आपको प्रवाइट कर कि एक काम कर लेना जब भी आप ऐसे code डाल रहे हैं तो यहां से ना इस चीज को निखाल देना script और यहां से CSS मैं आपको वी रीजिन बताऊंगा क्यूं कि यहां पर इसको minify कर लेंगे ठीक है यहां पर इसको copy कर लेना है और यहां पर आपको चले आना यहां पर यहां पर पेस्ट कर देना है ठीक है पेस्ट करने के बाद देखें यहां पर हमारा style आएगा यहां पर हमारा HTML आगया यहां पर हमारा style आएगा आप sequence छेंज कर सकते हैं आपकी हिसाब से आपको शीकिव गजिए मीनी यहां पर आ जाएंगे वापस तेसि कर दिजिए छिए आपाध आपको जैसर पर आजाना है जैसनेज सपक्या कर नहीं वुच को कि आneg critic कर देता हूं फिए मारा encrypted हो गया gss इसको भी हम आएंगे यहां पर दिखिए यहां पर script आ रहा है इसको copy paste कर देंगे अभी हमारा code encrypt हो गया इसको कोई change नहीं कर सकता कुछ भी इसमें छेड़खानी नहीं कर सकता यह हमारा secure हो गया simply आपको save कर देना है और एक चीज और मैं बताऊंगा जिसे कि आपको यहां पर spacing है वो सारे निखाल देना है बीना मतलब कर जो spacing है ठीक है वो निखाल देना है और दूसरा आप इसके sequence को उपर नीचे कर सकते हैं change कर सकते हैं यह हमारा save हो चुका है आपको वापस से चले जान है पेजस में ठीक है पेजस में आने के बाद अभी हम क्या करेंगे एड करेंगे इसमें page पेज करने के बाद यहां पर हमने image to jpg-web converter डाल दिया इसको उसके बाद यहां पर आगर आप देखेंगे तो यहां पर default theme है देखिए आप यहां पर देखेंगे default जो template होता है इसके अंदर बहुत और एक template जुड़ गया जो की jpg, png, wave converter है क्यों यह add हो गया क्योंकि मैंने वहां पर आपको ऐसा coding दिया है जिससे यह theme के अंदर as a template यहां पर दिख रहा है आपको इसको select कर लेना है और यहां पर इसके बार publish कर देना है और यहां से एक बार इसको open कर लेंगे preview में यहां देखिये यहां पर हमारा जो image जो image to pdf converter है यहां पर आ चुका है यहां पर upload करेंगे इमेज अप्लोड हो चुका है यहां पर डाउनलोड तो एक क्यूँ ऐसा दिख रहा है इसका रीजन में आपको बताता हूं यह ऐसा क्यूँ दिख रहा है उसका में रीजन है इसमें यूज हुआ का css इसके वेज़े से इसको एक on click कर रहा है ठीक है यहां पर देखिए इसको बड़ा नहीं होने दे रहा है तो आपको इसके लिए मैं बोलता हूं कि css का knowledge थोड़ा भी होना चाहिए जिससे यह problem solve हो सके तो आपको क्या कर सकते है अभी देखिए यहां पर css में अगर मैं द लेता हूं वापस php में php में हमारा जो css में problem था तो css को हम फिर से change करेंगे यहां पर save कर देंगे फिर से हम जाएंगे यहां पर इसको refresh करेंगे आप refresh करते ही देखिए हमारा जो problem था उसल हो है अभी प्रॉब्लम है जो कि आप खुद solve किजिए css से किए और solve किजिए मैं हर इस आपको नहीं बता सकता इसलिए मैं बोल रहा हूं css थोड़ा सा css का understanding होना चाहिए कोई भी टूल बनाने के लिए कोई भी चीज करने के लिए तो देखिए यहां पर हमारा जो problem था वह एक तो मैं आपको दिखा देता हूं जैसे कि मैं control or use देखता हूं तो यह कोर सोर्स आता है ठीक है यहां पर आप कोर सोर्स में देखेंगे तो आपको क्या दिख रहा है देखिए यहां पर कुछ भी आपको दिखेंगा नहीं आपका HTML, CSS, JavaScript कहीं पर भी आपको दिखेंगा देगा ज तो करी सकते है ऐसा तो है नहीं कि कोई नहीं कर सकता है बट मैं स्कूल तो 70% जो है आपका website शिक्योर हो चुका इसको कोई जल्दी copy नहीं कर सकता है आप यहां पर देख लीजिए आपको कहीं पर भी आपका code दिख रहे गया नहीं दिख रहे ना ठीक है तो इस तरह से आप सिक्योर करना है आपके website को गैज कैसा लगा वीडियो अगर वीडियो आपके लिए थोड़ा भी important रहा हो तो like और subscribe करना ना भूले मैं ऐसे ही content आपके लिए लेके आता रहे तो web development से लेके tooling website से लेके ads fix के related चलो मिलते हैं नहीं वीडियो में thank you for watching friends diaphragm लेक बहा है आपके लेके लोफ़ाई झाला है